गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स कल हमने किया था पाठ एक ध्वनि का पहला पद्यांश। आज हम करेंगे पाठ एक का ध्वनि, उसका दूसरा पद्यांश करेंगे हम। ऐसे लिखेंगे किताब तो सबके पास होगी तो उसका पहली लाइन के दो शब्द लिख लेंगे और लास्ट लाइन के दो शब्द लिख लेंगे हम तो इसका प्रसंग होगा। प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक बसंत भाग तीन में से सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, इसको अंडरलाइन कर लेना है आपको, द्वारा रचित कविता ध्वनि में से लिया गया है। इसमें कवि के कहने का भाव ये है कि वह अपने सपनों को साकार करके किशोरियों के मन में जो है नए भाव उत्पन्न कर देगा। व्याख्या है इसकी। कवि कहना चाहता है कि जिस प्रकार बसंत के आगमन पर पेड़ पौधों में नई पत्तियों और फूलों की भरमार रहती है, मैं इन कोमल डालियों और कलियों रूपी आशाओं पर, कलियों रूपी आशाओं पर अपने कोमल हाथ फेरूँगा, अर्थात उन्हें सही दिशा प्रदान करूँगा। मैं अपने कोमल सपनों को साकार कर निराश और ज़िंदगी से हारे लोगों को नवजीवन प्रदान करूँगा। कलियों रूपी जो किशोर अभी सो रहे हैं, मैं उन अलसाई कलियों को जगाऊँगा, अर्थात युवा पीढ़ी में नई प्रेरणा और उत्साह का संचार करूँगा। इसको राइट करना है और साथ में लर्न करना है। Thank you.